हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-03 Lesson third वस्तुपरकताऔर व्याख्या पढ़ने वाले हैं। दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है और Historiography इतिहास लेखन के अंदर में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। जब कभी भी हम इतिहास लेखन की बात करते हैं, मतलब क्या, हिस्ट्री को हम कैसे लिख सकते हैं, हिस्ट्री को लिखते समय में किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। सपोज करो आपके घर के आसपास में कोई घटना घटित हुई, कोई इंसिडेंट हुआ, आपको काम मिला है उसको कवर करने का, उसको लिखने का, तो हम कोई भी घटना को किस तरह से लिखते हैं, किस तरह से दर्शाते हैं, किस तरह से बताते हैं, ये वस्तुपरकता कहलाता है। वस्तुपरकता का अर्थ होता है कि किसी भी घटना को यथार्थ रूप में दर्शाना, जिस तरह से घटी उसी तरह से बताना वस्तुपरकता कहलाता है। ठीक है, सिंपल सा लैंग्वेज में, आसान शब्दों में मैं ये समझा सकता हूँ आपको, जिस तरह से घटा उस तरह से बताया वो वस्तुपरकता कहलाया। ठीक है, पर उसके कुछ कंडीशंस होते हैं, वो हम इस वीडियो के अंदर में देखेंगे, पढ़ेंगे, ध्यान से समझेंगे चीज़ों को। कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी बनते हैं, वो यहाँ पर हम देखेंगे। सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनकर आता है आपका, वस्तुपरकता क्या है, यही एक क्वेश्चन बन जाता है। और इसकी आलोचना, ठीक है, इसकी चिंताएं क्या थी, किस तरह से लोगों ने आलोचना करी, जो विचारक थे, इतिहासकार थे, उन्होंने किस तरह से आलोचना करी, वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बनता है। डायरेक्टली हम क्वेश्चन सेगमेंट पे चलते हैं दोस्तों और इस चैप्टर को है जो ख़त्म करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप क्वेश्चन सेगमेंट में देखोगे दोस्तों, तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन दिया हुआ है वस्तुपरकता क्या है। उन ऐतिहासिक लेखन परंपराओं की चर्चा कीजिए जो वस्तुपरकता का अपना आधार बनाती है। ठीक है, पहला क्वेश्चन सिंपल सा ये है। इसके बारे में मैं बात करूं तो नॉर्मली कहा जाता है कि अगर बुक का डेफिनेशन की बात करूं तो जब अतीत की किसी घटना को इतिहासकार द्वारा यथार्थ रूप में दर्शाया जाता है, मतलब कोई भी अतीत की घटना है पास्ट का, उसको इतिहासकार द्वारा, जो हिस्ट्री लिख रहा है ना, ठीक है, इतिहासकार के द्वारा यथार्थ रूप में दर्शाया जाता है। ठीक है, तो यथार्थ रूप में जब दर्शाया जाता है तो हम उसको क्या कहते हैं, वस्तुपरकता कहते हैं। और जिस, जिस तरह से उसने वर्णन किया, जिस तरह से बताया, उस पूरे को हम वस्तुपरकता की श्रेणी में रखते हैं कि भैया ये जो टॉपिक है वस्तुपरकता का है। ठीक है, समझ में आता है, सिंपल सा हम ये कहते हैं। यहीं पर एक विचारक आते हैं जिनका नाम है पीटर नेविक। ठीक है, यहाँ पे एक विचारक आते हैं, उनका नाम क्या है, पीटर नेविक। ठीक है, पीटर नेविक का कहना है कि इतिहासकार को एक तटस्थ की भूमिका निभानी चाहिए। तटस्थ मतलब क्या, जो दूर से खड़ा होकर देखे चीज़ों को, ठीक है, उसको निष्पक्ष होना चाहिए। निष्पक्ष मतलब क्या, किसी के पक्ष में ना बोले। ठीक है, एक न्यायाधीश के भांति। न्यायाधीश कौन होता है, जज होता है। ठीक है, जो कोर्ट के अंदर में फैसला सुनाता है, वो किसी को ये नहीं देखता कि ये मेरा रिलेटिव है, ये मेरे जात का, ये मेरे धर्म का, ये मेरे गांव का, ये मेरे शहर का, ये मेरे गली का, मोहल्ला का, वो नहीं देखता। जो सच है सच के तरफ में वो फैसला सुनाता है। तो यहाँ पे पीटर नेविक कहते हैं कि जो इतिहासकार होना चाहिए वो एक न्यायाधीश के भांति होना चाहिए, उसे किसी भी वकील या फिर प्रचारक की भांति नहीं होना चाहिए। वकील क्या करता है कि अगर आप कसूरवार हो और आपने वकील हायर किया है तो आपके पक्ष में ही बोलेगा, चाहे आपको उस वो, वो सच जानता हो चाहे ना जानता हो, आपके पक्ष में ही बोलेगा। ठीक है, तो ये होता है। तो यहाँ पे पीटर नेविक का ये कहना था। ठीक है, साथ साथ में पीटर नेविक ये भी कहते हैं कि जो पीटर नेविक की अगर बात यहाँ पे आप करोगे कि पीटर नेविक ने क्या बोला, तो पीटर नेविक यहाँ पे ये भी बोलते हैं कि अतीत की जो घटनाएं हैं, ठीक है, जो मतलब यहाँ पे पीटर नेवी की अगर हम बात करते हैं तो पीटर नेवी कहते हैं कि इतिहास लेखन एक महत्वपूर्ण आधार है, ठीक है, इतिहास लेखन का वस्तुपरकता क्या है, महत्वपूर्ण आधार है, ठीक है। उन्होंने कहा कि वस्तुपरकता क्या करती है, चट्टान की तरह काम करती है इतिहास लेखन के अंदर में, ठीक है। जिस तरह से इतिहास लेखन के लिए साहित्यिक स्थापित जरूरी है, जिस जो चीज़ें प्रमाण जरूरी है सब चीज़ों का, हम कहते हैं कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ तो उसके लिए प्रमाण है ना कि हम वहाँ पे किस तरह से घटना घटित हुई, ये सारी चीज़ें हुई, तो वो चीज़ें, तो प्रमाण साक्ष्य बहुत ज़रूरी है। साक्ष्यों को आधार बनाकर जब हम चीज़ों का वर्णन करते हैं तो वस्तुपरकता की श्रेणी में रखते हैं, और वस्तुपरकता इतिहास लेखन में चट्टान का काम करती है, ये पीटर नेविक का मानना था, ठीक है। समझ में आता है दोस्तों। वस्तुपरकता एक विवादास्पद मुद्दा रहा है, ठीक है, शुरू से ही कंट्रोवर्शियल रहा है, सारे जितने भी विचारक रहे हैं, इतिहासकार रहे हैं, ठीक है, कुछ इसके सपोर्ट में बोलते हैं, कुछ इसके अगेंस्ट में बोलते हैं। रीज़न क्या है कि जो सपोर्ट में बोलने वाले हैं वो ये कहते हैं कि जो भी घटना है वो यथार्थ रूप से दर्शाया जाए, ठीक है, वो निष्पक्ष होकर दर्शाया जाए, किसी के बिना भेदभाव के दर्शाया जाए, ठीक है, आ, आप किसी का पक्ष ना लेकर दर्शाओ, ठीक है, जो मतलब एक जो रियलिटी है ना वो फैक्ट दर्शाओ। पर जो उसके विपक्ष में है वो ये मान के चलते हैं कि इस तरह के ज़्यादातर ऐतिहासिक घटनाएं क्या हैं, काल्पनिक हैं, ठीक है। हम एक एग्जाम्पल में ले लेता हूँ, कुछ समय पहले भारत के सुप्रीम कोर्ट के अंदर में राम मंदिर का मुद्दा चल रहा था, ठीक है, राम मंदिर का मुद्दा चल रहा था, तो अयोध्या राम मंदिर विवाद का, तो उसके अंदर में जो राम मंदिर के विपक्ष के वकील थे, ठीक है, जो बाबरी मस्जिद का पक्ष रख रहे थे, उन्होंने ये बोला कि राम मंदिर का जो ये चीज़ें हैं वो एक कल्पना मात्र है, ठीक है, क्योंकि कोई इसका लिखित प्रमाण उस तरह से नहीं मिलता है, उन्होंने ये बोला था, ठीक है। तो यहाँ पर भी अपने लेसन के अंदर, वस्तुपरकता के लेसन में भी कुछ जो इतिहासकार हैं वो ये मान के चलते हैं कि जो इतिहास है वो मात्र कल्पना मात्र है, कहानी मात्र है, ठीक है, हम सुनते हैं, उसको समझते हैं और कहानी के तौर पे ही उसको लेके चलते हैं, तो ये मान के चलते हैं, तो वहाँ पे वस्तुपरकता को जगह नहीं देते, स्थान नहीं देते हैं। पर वहीं पर कुछ इतिहासकार वस्तुपरकता को महत्वपूर्ण देते हैं और महत्वपूर्ण इतिहास का आधार मानते हैं और उसे चट्टान की तरह देखते हैं कि वो नींव बनता है, उसका आधार बनता है, इतिहास लेखन का आधार के तौर पे देखा जाता है। यहाँ पे ये भी कहा जाता है कि इतिहासकार द्वारा इतिहासकार द्वारा भी बिना किसी भेदभाव, पक्षपात और पूर्वाग्रह के कार्य के लिए अंजाम दिया जाना चाहिए, ये पीटर नेविक ने यहाँ पर कहा। कहा जाता है कि जिस प्रकार न्यायाधीश बिना किसी सामाजिक दबाव के, बिना किसी राजनीतिक दबाव के निष्पक्ष काम करती है, उस तरह से इतिहासकार को काम करना चाहिए, ठीक है, समझ में आता है। तो ये नॉर्मल सा छोटा सा इंट्रोडक्शन था आपका वस्तुपरकता की, वस्तुपरकता है क्या, आपको अब समझ में आ गया होगा कि वस्तुपरकता कहते किसे हैं। यहाँ पर मैं अगर बात करूँ दोस्तों तो पश्चिमी इतिहास लेखन के अंदर में वस्तुपरकता की इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। पश्चिमी इतिहास लेखन, यहाँ पे जब भी हम यहाँ पे हिस्ट्री की बात करेंगे ना, तो वहाँ पे कहीं ना कहीं पश्चिमी इतिहास लेखन की बात जरूर आती है। रीज़न क्या है पश्चिमी इतिहास लेखन का कि जो ज़्यादातर इतिहासकार हुए वो पश्चिम के हुए, ठीक है, ब्रिटेन के, फ्रांस के, इंग्लैंड, यूएसए के, तो इस तरह के जर्मनी के, ये जो ज़्यादातर इतिहासकार हुए पश्चिमी इतिहासकार हुए, ठीक है। तो पश्चिमी इतिहासकारों को भी मानना था कि जो वस्तुपरकता है वो पश्चिमी इतिहास लेखन में महत्वपूर्ण आधार रखता है, ठीक है। साथ साथ में उन्होंने पीटर नेविक जैसे जो विचारक हुए उनको उन्होंने सपोर्ट किया और वो कहते हैं, पीटर नेविक की इस बात से समर्थ करते हैं, एग्री करते हैं कि जो वस्तुपरकता है वो चट्टान की भांति है, ठीक है, और इतिहास लेखन का साहित्यिक और कार्य स्थापित किया गया है, ठीक है, किस तरह से बनाया गया है, मतलब एक स्टोरी टाइप में साहित्यिक तौर पर दर्शाया गया है, ठीक है, वो उस तरह से बताते हैं, ठीक है। वस्तुपरकता एक विवादास्पद मुद्दा है, ये भी इस बात से एग्री करते हैं। वस्तुपरकता का जो मतलब किस तरह से हम उसको स्टडी कर सकते हैं उसके लिए वो बताते हैं, वस्तुपरकता को हम किस तरह से बनाते हैं, वस्तुपरकता है क्या, उसको किस तरह से करना चाहिए, ठीक है, इसके लिए वो कुछ टिप देते हैं। सबसे पहले वो कहते हैं तथ्यों की जांच होनी चाहिए, जो भी तथ्य है ना उसकी सही तरीके से तथ्यों की जांच होनी चाहिए, ठीक है। जांच पड़ताल के आधार पर ही हमें वस्तुपरकता तैयार करना चाहिए, मतलब जो भी हम तो कर रहे हैं वो, ठीक है, घटना को घटित है उसको हम स्टडी कर रहे हैं तो उसके आधार पर, ठीक है। साथ साथ में वो कहते हैं तथ्य जो तट मतलब जो इतिहासकार है उसको तटस्थ रहना चाहिए, ठीक है। इतिहासकार को सबसे पहले तथ्यों की जांच करनी चाहिए, दूसरा तटस्थ रहना चाहिए, तीसरा यहाँ पे कहता है कि निष्पक्ष रहना चाहिए। निष्पक्ष मतलब क्या कि वो किसी के पक्ष में ना बोले। चौथा यहाँ पे आ जाता है कि निजी धारणाओं से दूर रहनी चाहिए। जैसे अब मान लो अब राम मंदिर के विवाद के अंदर में, ठीक है, या फिर बाबरी मस्जिद के विवाद के अंदर में मुझे अगर अपॉइंट किया जाता तो मेरी धारणा अगर हिंदू पक्ष की तरफ होती तो मैं उस पक्ष की ओर बोलता, ठीक है। तो यहाँ पे सीधा कहा जाता है कि निष्पक्ष होना चाहिए। निष्पक्ष मतलब क्या कि वो किसी पक्ष में ना बोले, जो रियलिटी है, जो उसको दिख रहा है, जो उसको समझ में आ रहा है, जो सबूत, जो तथ्य जो उसके सामने है, उसके आधार पर उसे बोलना चाहिए, ठीक है। ये इस तरह से सामाजिक और राजनीतिक प्रभावों से दूर रहना चाहिए। सामाजिक और राजनीतिक प्रभाव क्या होता है कि भैया ये तो मेरे जाति का है, ये तो मेरे धर्म का है, ये तो मेरे गांव का है, ये सामाजिक प्रभाव हुआ। राजनीतिक प्रभाव ये कि भैया तुम मेरे पार्टी से बिलोंग करते हो, उसके ऊपर दबाव है, मैं मोदी जी को मानता हूँ तो मैं मोदी जी के खिलाफ कैसे बोल दूँ, तो ये सारी चीज़ें क्या है, राजनीतिक प्रभाव यहाँ पर रहती है। तो यहाँ पे इतिहासकार को इससे दूर रहना चाहिए, इसकी सलाह दी गई सामाजिक और राजनीतिक प्रभाव से, ठीक है। न्याय संगत तौर पर बोलना चाहिए, जो न्याय जो सही है उसका साथ देना चाहिए, ठीक है, जो वही बोलना चाहिए जो न्याय संगत है। न्यायाधीश के अनुरूप रहना चाहिए। न्यायाधीश के अनुरूप मतलब क्या, जज कभी भी ये फैसला सुनाते समय ये नहीं देखता कि ये मेरे भाई है, मेरे गांव का, ये मेरे शहर का है, वो डायरेक्ट अपना जो फैसला होता है वो सुनाता है, ठीक है। वो कहता है कि वकील या प्रचारक की भूमिका बिल्कुल नहीं निभानी चाहिए। वकील क्या करता है कि भैया जो पैसा देगा उसके पक्ष में बोलेगा। प्रचारक क्या करता है, आप खरीदो उसको, प्रचार के लिए बुलाओ, आपके पक्ष में वो वोट करेगा, बोलेगा, ठीक है, भले ही आप गलत हो सही हो उसके लिए बोलेगा वो, ठीक है, इस तरीके से हो जाता है। यहाँ पे एक वर्ड आ जाता है प्रत्यक्षवाद, जो आपको आगे पढ़ना है, तो आप जब तक मुझे बताइएगा कमेंट करके प्रत्यक्षवाद होता क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे आगे हम बात करें दोस्तों, तो यहाँ पे जब हम आगे बात करते हैं तो यहाँ पे दो विचारक आ जाते हैं, ठीक है, जिनका नाम होता है नाइबर और रानिक, ठीक है, नाइबर और रानिक करके दो विचारक आते हैं। यहाँ पे दोनों विचारकों का बहुत बहुत महत्वपूर्ण योगदान माना जाता है वस्तुपरकता के इतिहास में, ठीक है। और 19वीं शताब्दी के अंदर में, ठीक है, 19वीं शताब्दी के अंदर में जो वस्तुपरकता का आधार बना वो नाइबर और रानिक के द्वारा ही बनाया गया, ठीक है। दो इतिहासकार कौन, क्या क्या नाम है, तो नाइबर और रानिक, रानके, रानिक कहा जाता है, ठीक है। तो इनके द्वारा ही उन्नीस उन्नीसवीं शताब्दी के अंदर में वस्तुपरकता का आधार बनता है, आधार तैयार किया जाता है। नाइबर कहते हैं कि इतिहास लेखन की जो विवेचनात्मक पद्धति है, इतिहास लेखन क्या है, एक विवेचनात्मक पद्धति के आधार पर बना हुआ है, ठीक है, विवेचनात्मक पद्धति का आधार है इसका, ठीक है, आरंभ इस तरह से होता है। रानके का मानना होता है कि वस्तुपरकता इतिहास लेखन का आधार है, ठीक है, वस्तुपरकता क्या है, इतिहास लेखन का आधार है, रानके ये मान के चलते हैं। साथ साथ में यहाँ पर यह दिखाया जाता है कि साहित्य तथा दर्शन को इतिहास से अलग रखा गया है। जो साहित्य है, शुरुआत में जो यहाँ पर आए थे पीटर नविक, उन्होंने कहा था कि साहित्य को इस तरह से जोड़ा जाता है, पर यहाँ पे जो नाइबर और रानके ने ये कहा कि इतिहास लेखन को हम साहित्य से, साहित्य दर्शन से दूर रखना चाहिए। साहित्य दर्शन में क्या होता है, स्टोरीज होती हैं, ठीक है, कि कहानी है, ये है, तो कहा जाता है साहित्य दर्शन से इसे अलग रखना चाहिए, दूर रखना चाहिए। कल्पना और पुराभविक अनुमान से दूर रखना चाहिए। जैसे लोग कल्पना करते हैं कि इस तरह से हुआ, तो यहाँ पे इतिहास लेखन के अंदर में अतीत जब की भी हम बात कर रहे हैं, कुछ इतिहास लिख रहे हैं, तो वहाँ पे कल्पना मात्र की कोई जगह नहीं रहती है, ठीक है। इतिहासकार को जांच पड़ताल के आधार पर अपनी बयानबाजी करनी चाहिए, जो भी चीज़ें हैं ना, जो बता रहा है, लिख रहा है, ठीक है, अपने इतिहास को तैयार कर रहा है, तो वो जांच पड़ताल के आधार पर, ठीक है, यथार्थ रूप से दर्शाना चाहिए। ये नाइबर और रानके का मानना था, ठीक है। तो यहाँ पे तीन चीज़ें हमें समझ में आती है। पहला तो ये जो साहित्यिक दर्शन है उससे दूर रखो, अलग रखो। दूसरा, कल्पना मात्र के ऊपर विश्वास मत करो। तीसरा, यहाँ पे जांच पड़ताल और यथार्थ रूप से दर्शाओ। यहाँ पे ये राइबर, नाइबर और रानके ने कहा, जिनको जिन जिनके ये माना जाता है, राइबर, नाइबर और रानके के लिए ये माना जाता है इतिहास लेखन के अंदर में कि इन्होंने वस्तुपरकता का आधार तय किया कि किस तरीके से वस्तुपरकता हो सकती है, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पर उन्होंने कुछ आधार भी तय दिए कि किस तरह से ना हमें वस्तुपरकता करते समय किस तरह से हमें चीज़ों पर बिलीव करना चाहिए, क्या होना चाहिए। रानके और नाइबर के द्वारा क्या कहा गया, तो दस्तावेजों पर आंख मूंद कर भरोसा नहीं करना चाहिए। जो भी प्रूफ है, दस्तावेज है, ठीक है, दस्तावेज है, उसके ऊपर में हमें आंख बंद करके भरोसा नहीं कर सकते, उसके ऊपर जांच पड़ताल करो। नॉर्मली उन्होंने ये कहा कि लिखित जो समरी है, लिखित जो है प्रमाण पत्र, उस पर उस पर विश्वास करना चाहिए। सरकारी दस्तावेज है उस पर विश्वास करना चाहिए, ठीक है। बाहर का छपा हुआ, जो प्रिंटिंग से छपा हुआ, उस पर विश्वास नहीं कर सकते, उन्होंने ये बोला। साथ साथ में कहते हैं कि सूत्रों, जो सूत्र हैं जो आपके, उसको जांच पड़ताल करना चाहिए। सूत्र और स्रोत जो भी हैं आपके, उसके जांच पड़ताल करना चाहिए, ठीक है। सही क्या है उसको सुनिश्चित करना चाहिए, सुनिश्चित करने पे ही आपको बोलना चाहिए, लिखना चाहिए, उसको आगे तैयार करना चाहिए। जब आपको कंफर्म हो जाओ, कुछ भी चीज़ आप स्टडी कर रहे हो, जब आप कंफर्म हो जाओ कि हाँ ये सही है, तब उसके बाद करना चाहिए। ये जो चैप्टर है दोस्तों आपको वस्तुपरकता, कम से कम मैंने इसको दस बारह बार पढ़ा, ठीक है, कई बार मैं वीडियो बनाने के लिए बैठा, पर हर बार क्या होता था, कुछ चीज़ें मुझे लगती थी कमी है, ठीक है। पर जब मैंने फाइनली सारे नोट्स तैयार कर लिए कि हाँ मुझे ये बोलना है, ये चीज़ बताना है, तब मैं आज आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर भी यही कहा जाता है कि सही को सुनिश्चित करें, उसके बाद आप लोगों तक पहुँचाएँ, ठीक है। सही को सुनिश्चित करना बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है वस्तुपरकता के अंदर में। अगर आपने सही को सुनिश्चित नहीं किया तो मतलब क्या, गलत इन्फॉर्मेशन जाएगी, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पे कहा जाता है। अगर आपको इस वीडियो के अंदर में कहीं पे कुछ समझ में नहीं आ रहा हो तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं आपको वहाँ पे बता दूंगा, या फिर आप किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारे ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पर भी आपको इसके बारे में बता देंगे, ठीक है। और दोस्तों बहुत सारे बच्चों की एक शिकायत रहती है कि मैं रेगुलर वीडियो नहीं डाल रहा हूँ। रीज़न इसका एक ये भी है कि वीडियो जितना मेहनत लगता है एक वीडियो को बनाने में, MA History की वीडियो है, काफ़ी अच्छा सा रिसर्च करना पड़ता है, पढ़ना पड़ता है, फिर उसको बनाना पड़ता है, उसके हिसाब से रिस्पॉन्स नहीं मिलता है, ठीक है। तो वो भी एक रीज़न होता है कि वीडियो नहीं बना पाते हैं, ठीक है। रिस्पॉन्स मिले फिर बनाए भी जाए, ठीक है। तो आप रिस्पॉन्स दीजिए, मैं बनाता हूँ वीडियो, ठीक है। तो यहाँ पे साथ साथ में कहते हैं कि सही को सुनिश्चित करना चाहिए, वही इतिहास लेखन का आधार बनता है, वस्तुपरकता का आधार बनता है। प्राथमिक स्रोतों के ऊपर में अधिक विश्वास करना चाहिए, जो सबसे पहले फर्स्ट विटनेस है उनके ऊपर में अधिक विश्वास करना चाहिए। देखो जो भी घटना घटती है, कोई भी इंसिडेंट हुआ, कोई भी घटना घटी, एक्सीडेंट हुआ, ठीक है, तो वहाँ पे क्या होता है, देखते हैं सबसे पहले किसने देखा, तो सबसे पहले इसने देखा, इससे बात करो, इससे पूछते हैं। रिपोर्टर सब यही करते हैं ना, जो लास्ट में आप कोई भी एक्सीडेंट हुआ है, आप सबसे लास्ट में पहुंचोगे तो लास्ट वाले थोड़ा ना रिपोर्टर पूछेगा क्या हुआ, देखने वाले से पूछेगा ना, भैया मैं तो पहला विटनेस हूँ, आई विटनेस मैं ही हूँ, मैंने ही देखा, मुझसे पूछो क्या है, तो वो बताएगा। तो यहाँ पे कहा जाता है प्राथमिक स्रोतों के ऊपर में अधिक विश्वास करना चाहिए। अतीत का पुनर्निर्माण किया जा सकता है, इसके ऊपर हमें बिलीव रखना चाहिए। जो स्रोत है, स्रोतों के आधार पर पुनर्निर्माण किया जा सकता है। जैसे आज हम हड़प्पा सभ्यता पढ़ते हैं, ऑलमोस्ट 90-70% तो कंफर्म है कि उसी तरह से घटना घटित हुई होगी, क्योंकि कल्पना के ऊपर भी तैयार किया जाता है। अब चीज़ें हमने देखा, हड़प्पा सभ्यता में नाली इस तरह से बनी हुई है, तो हमने ये मान के चला कि नाली इसी तरीके से बना होगा, इसका लिए यही यूज़ किया जाता होगा, ठीक है। हमने देखा कि वहाँ पे स्नानागार बने हुए हैं, बड़े बड़े स्विमिंग पूल जैसे, तो हमने माना कि इसका ये जल जल स्रोत रहा होगा, इस तरह से ऐसे कर, करते होंगे, ठीक है, उनका घर का आधार ये है, ये चीज़ें, तो वहाँ पे हम एज्यूम करके चलते हैं उनको साक्ष्यों के आधार पर, ठीक है। तो और कोई उस समय हड़प्पा सभ्यता का कोई आदमी तो हमें बताने के लिए आया नहीं ना कि इस तरह से होता था, इस तरह से होता था। जो हमें दिखा, जो हमने प्रमाण हमें लगा, उसके आधार पर हमने माना और उसको हम पढ़ रहे हैं और आगे हम पढ़ बता रहे हैं। मतलब हमने क्या किया, हिस्ट्री को रिक्रिएट किया, पुनर्निर्माण किया। और रानके और नाइबर जैसे जो इतिहासकार थे उन्होंने इसको माना है कि हिस्ट्री को हम रिक्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे साथ साथ ये भी कहते हैं कि निष्पक्ष होकर हमें बोलना चाहिए। हिस्ट्री इतिहास लेखन के अंदर में निष्पक्षता का बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण दिया जाता है। यहाँ पे एक ये भी कहा गया कि, कि कई मतलब घटनाओं को वैज्ञानिक आधार पर भी हमें जांच पड़ताल करना चाहिए। वैज्ञानिक आधार पर मतलब क्या कि जहाँ पर किसी तरह की कोई चीज़ें ना आए बीच में, ठीक है, तो वैज्ञानिक आधार पर भी जाँच पड़ताल होना चाहिए, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे सिद्धांत का विकास किस प्रकार से होगा, जैसे ये जो वस्तुपरकता का सिद्धांत है उसका विकास किस प्रकार से हम विकास कर सकते हैं।
इसके बारे में बात करें तो अतीत की घटनाओं को चरित्र और यथार्थ की दर्शाना चाहिए। जो चची मतलब जिस तरह की घटनाएं हैं, जिस तरह से घटनाएं घटी हैं, ठीक है, उसके अतीत की घटना को हम बदल नहीं सकते, उसके चरित्र को बदल नहीं सकते। अगर मान लो कोई कैरेक्टर, हिटलर का कैरेक्टर है, ठीक है, उसने इस, इस तरह से सेकेंड वर्ल्ड वॉर में रोल प्ले किया, ठीक है, अमेरिका ने जापान पे परमाणु बम गिराया, ठीक है, गिराने में जिसका भी योगदान रहा हो, ठीक है, उसका जो करेक्टर है उसको हम चेंज नहीं कर सकते। अतीत की घटनाओं के अंदर में करेक्टर को चेंज नहीं कर सकते। आने वाले समय में ये कह सकते हैं भैया ये नहीं ये बनेगा, वो नहीं वो बनेगा, पर अतीत में जो घट चुका है उसको वही रखा जाएगा, ये यहाँ पर कहा जाता है, ठीक है, जो है जिस तरह से यथार्थ रूप से हमें दर्शाना चाहिए। वैज्ञानिक आधार पर मतलब क्या, तीन तरह से, जैसे कांत कौंत करके ना एक विचारक आते हैं, ठीक है, कौंत करके एक विचारक आते हैं। कौंत का क्या मानना था, उन्होंने तीन आधार, वैज्ञानिक आधार बताया जिसके ऊपर में हमें इतिहास लेखन करना चाहिए, वस्तुपरकता का करना चाहिए। पहली अवस्था वो बताते हैं, कौंत क्या कहते हैं, तीन अवस्था बताते हैं, ठीक है। पहली अवस्था कौंत बताते हैं कि कल्पित अवस्था। कल्पित अवस्था मतलब क्या कि प्राकृतिक घटनाओं का जुड़ाव दैवीय शक्ति है, ये मानकर चलते हैं। पहली अवस्था मतलब देखो इतिहास लेखन के अंदर में किस तरह की अवस्थाएं होती हैं और किस तरह से वो स्टडी करते हैं, ठीक है। तो वो कौंत करके जो विचार इतिहासकार आते हैं वो तीन अवस्थाएं बोलते हैं। पहली कहते हैं कल्पित अवस्था, जिसके अंदर वो मानते हैं कि जो भी घटना घट रही है हमारे आसपास में वो प्राकृतिक आधार पर दैवीय शक्ति से जुड़ाव है उनका, ये मान के चलते हैं। दूसरी अवस्था वो बोलते हैं किशोर अवस्था, ठीक है। किशोर अवस्था में कहा जाता है कि प्राकृतिक घटनाओं का जुड़ाव रहस्यमयी है, जो प्राकृतिक घटनाएं हैं वो रहस्यमयी तौर पे जुड़ी हुई है, रहस्यमयी शक्तियों के तौर पे डिपेंड करती है। तीसरी घटना, जो तीसरी यहाँ पे अवस्था बोलते हैं वो सकारात्मक अवस्था बोलते हैं, जिसके अंदर में प्राकृतिक नियमन का खोज किया जाना चाहिए, ठीक है। जो भी चीज़ें हैं जो सच हैं उसको वैज्ञानिक आधार पर जांच पड़ताल निष्पक्ष तौर पर सबके सामने लाना जाना चाहिए। तो ये तीन आधार पर कहते हैं। और यहाँ पे कौनते जो होते हैं, कौनते जो विचारक हैं, इतिहासकार हैं, वो बोलते हैं कि अलग-अलग इतिहासकारों के द्वारा इन घटनाओं पे इस तरीके से बात की जाती है। पहला तो कुछ लोग ये मान के चलते हैं कि दैवीय घटना है, दूसरा ये मान के चलते हैं कि रहस्यमयी जुड़ाव है, तीसरा ये मान के चलते हैं कि भैया हमें इसके ऊपर में सकारात्मक तौर पर वैज्ञानिक आधार पर जांच पड़ताल करना चाहिए। इस तरीके से हम इसको खोज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पे क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। यहाँ पे एक और क्वेश्चन बनता है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है दोस्तों। यहाँ पे चिंतन, क्या लोग जो इतिहासकार थे किस तरह से चिंतित थे, ठीक है, वस्तुपरकता को लेकर, उसके बारे में यहाँ पे हम बात करेंगे। थोड़ा सा इसको रफ करते हैं जिससे आपको समझ में आए, ठीक है, और यहाँ पे मैं आपको समझा पाऊँ। अगर किसी भी स्टूडेंट को जो भी वीडियो देख रहा है, ठीक है, तो वो सब्सक्राइब लाइक शेयर जरूर करे और अपने दोस्तों तक पहुँचाए, ठीक है, क्योंकि आपके एक एक लाइक शेयर सब्सक्राइब से ही हमें मोटिवेशन मिलता है और अच्छे से हमें मेहनत करके वीडियो बनाने का, ठीक है, तो ये ज़रूर करें। और साथ साथ दोस्तों अगर कहीं पे कुछ समझ में ना आए ना तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक दूसरा क्वेश्चन आ जाता है कि जो वस्तुपरकता का सिद्धांत है उसकी आलोचना के बारे में चिंतित क्यों होते हैं और कौन-कौन से इतिहासकार वस्तुपरकता को चिंतित थे उसको लेकर यहाँ पे आ जाता है, ठीक है, प्रमुख आलोचक एक तरह से, ठीक है। तो ये दोनों क्वेश्चन यहाँ पे एक ही बार में हम हैंडल कर सकते हैं। यहाँ पे हेडन वाइट करके एक विचारक आते हैं, ठीक है, हेडन वाइट, हेडन वाइट, हेडन वाइट करके विचारक आते हैं। इनका क्या मानना था कि ऐतिहासिक वृत्तांत, वृत्तांत मतलब क्या होता है, जिस तरह बायोग्राफी होती है, ठीक है, तो जो घूमने फिरने का यात्रा वृत्तांत होता था, ऐतिहासिक वृत्तांत होता था, तो ऐतिहासिक वृत्तांत में यथार्थ का कोई दावा नहीं किया जा सकता। जैसे मान लो किसी ने कुछ लिख रखा है अपने बारे में, ठीक है, जैसे राजाओं पहले जैसे अकबरनामा, बादशाहनामा, ठीक है, इस तरह से लिखा जाता था, तो मुगलनामा, तो उनके अंदर में उन्होंने लिखवाया, तो राजा जब लिखवाता था अपने बारे में तो वो अपने बारे में कभी भी अपनी कमियां थोड़ा ना लिखवाता था। जैसे औरंगजेब अगर लिखवाता तो औरंगजेब ये कहता कि मैंने बहुत ज़्यादा कन्वर्जन करवाया, मैंने जजिया कर के द्वारा बहुत सारे लोगों को मारा, मैंने मंदिर बहुत सारे तुड़वाए। औरंगजेब ये बोलता ही नहीं कभी। तो औरंगजेब अगर वो बोलता नहीं, जो लिखने वाला था अगर वो ऐसा लिख भी देता तो औरंगजेब उसे मार देता, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ें चलती थी। तो यहाँ पे हेडन वाइट का ये मानना था कि ऐतिहासिक वृत्तांत में यथार्थ का कोई दावा नहीं कर सकते, ठीक है, इतिहास की जो घटना है वो कल्पना मात्र है, काल्पनिक है, ये हेडन वाइट ने बोला, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे दूसरा अगर हमें बात करूँ, आगे बात करूँ, दूसरे के स्वीडिश भाषा वैज्ञानिक फर्डिनेंड आते हैं, ठीक है, एक स्वीडिश भाषा के वैज्ञानिक थे, ठीक है, जिनका नाम था फर्डिनार्ड, फर्डिनार्ड फर्डिनार्ड करके आते हैं। उनका मानना था कि भाषा अपने आप को अर्थ गढ़ती है, जो भी चीज़ें घटी हैं वो अपने हिसाब से अर्थ गढ़ लेती है और मानव विचार भाषा द्वारा बनाया जाता है, ठीक है। जैसे देखो, अगर मैं किसी जगह पे गया, किसी चीज़ को स्टडी कर रहा हूँ, तो वहाँ का जो लैंग्वेज है, जो जिस तरह का कल्चर है, वो अपने हिसाब से वो चीज़ों को बोलती है, दर्शाती है, और हमारा जो दिमाग है जिस तरह से देख रहा है वो उसके हिसाब से उसको अडॉप्ट करता है, ठीक है। अब देखो सिंपल सा, जब अंग्रेज हमारे भारत के अंदर में आए तो यहाँ पे हमारे यहाँ पे सती प्रथा थी, तीन तलाक था, ये सारी चीज़ें थी, तीन तलाक हो गया और भी बहुत सारी चीज़ें, ठीक है। तो हमने, हमारे लिए तो वो एक कल्चर था, पर अंग्रेज जब आए तो वो देखे तो बोले यार ये तो गलत है, ठीक है। तो जो हमारी भाषा थी, मतलब जो हमारा दिख रहा था वो हमारे हिसाब से सही था, पर उनके हिसाब से जो उन्होंने समझा वो गलत था, ठीक है। वही हम अंग्रेजों के पास जाते हैं तो उनकी मैरिज में देखते हो कि ओपन किस होता है, ठीक है, वो चुम्बन करते हैं, किस करते हैं, ठीक है, क्रिश्चियनों के अंदर में नॉर्मली। तो अगर हमारे मैरिज जो मम्मी पापा हैं अगर, या फिर हमारे दादा दादी हैं, हम उनको लेके जाएं, वो चीज़ें वो देखें तो बोलेंगे यार ये तो शर्म लाज लिहाज है ही नहीं, ठीक है, ये किस तरह से कर रहे हैं, ठीक है, इस तरह चीज़ें बोली जाएंगी। I hope आपके घर में भी ऐसा कुछ हो सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ें, तो रीज़न क्या है, उनके कल्चर के हिसाब से वो सही है, उनका भाषाई आधार ठीक है, बट हम उस चीज़ के अंदर फिट नहीं हो पा रहे, ठीक है। और यहाँ पे ये चीज़ें दूरियां क्यों आती हैं, यहाँ पे एक भाषाई मोड है ना, ये वाला टॉपिक भाषाई मोड, इसका कारण यहाँ पे ये क्या कहा जाता है, जैसे आप देखो ज़्यादातर जो इतिहासकार रहे वो पश्चिमी इतिहासकार रहे, तो पश्चिमी इतिहासकार हैं और भारत का स्टडी हिस्ट्री को स्टडी कर रहे हैं या फिर वर्ल्ड की हिस्ट्री को स्टडी कर रहे हैं या हिस्ट्री बता रहे हैं कैसे लिखना है, तो उनके आधार पर कहीं कहीं चीज़ें गड़बड़ होती है। तो भाषाई आधार पर वो कहते हैं कि कल्पना मात्र है, ठीक है। समझ में आता है कि अपने आप जो अर्थ गढ़ती, जो भाषा होती है अपने आप अर्थ गढ़ती चली जाती है, बनाती चली जाती है, और मानव विचार भाषा द्वारा बनाए जाते हैं। जो मानव विचार जिसका हम जो बोल रहे हैं वो भाषा के आधार पर बनता है, ठीक है। यहाँ पे एक फ्रांसीसी वैज्ञानिक रोला करके आते हैं, ठीक है। यहाँ पे तीसरे वैज्ञानिक हम मान लेते हैं रोला, ठीक है, फ्रांसीसी वैज्ञानिक है रोला, इनका क्या मानना था, इन्होंने तर्कों को संरक्षण दिया। ये जो ऊपर में तर्क दिए गए ना कि कल्पना मात्र है भाषा ये, तो इन्होंने इसको संरक्षण दिया, इसको एक्सेप्ट किया और कहा कि अतीत की यथार्थ लिखने का इतिहासकारों का दावा धोखा हो सकता है। जो कहते हैं ना इतिहासकार, जो इतिहासकार कह रहा है कि मैंने अतीत को, पास्ट को यथार्थ रूप में दर्शाया है, जिस तरह से था उसी तरीके से मैंने बताया है, वो मात्र एक धोखा है, छलावा है, और पाठक जो पढ़ने वाला है वो उसको वास्तविक मानता है, ये उन्होंने कहा। ठीक है, समझ में आ रहा है। जैसे जो भी लिखा गया है हम उसे सच मानकर चलते हैं, ठीक है, पाठक हम पढ़ने वाले हम सच मान के चलते हैं। रोला का ये मानना था कि जो इतिहासकार कह रहा है ना कि मैंने यथार्थ रूप से लिखा है, वो एक धोखा छलावा है और कुछ नहीं, मैं इस बात से एग्री नहीं करता। ठीक है, वो भी हिस्ट्री को एक कल्पना मात्र मानते थे। यहाँ पे ग्रबील करके एक और आते हैं विचारक, ठीक है, ग्रबील करके एक होते हैं विचारक, ग्रबील, ठीक है। ग्रबील का मानना था कि 19वीं शताब्दी में साहित्यिक अध्ययन का जो मापदंड था संचालित किया जाता था, संचालित किया गया, वो उतने प्रभावी नहीं रहे होंगे। ठीक है, इतिहास लेखन के लिए साहित्यिक जो मापदंड थे वो उतने प्रभावी नहीं रहे होंगे, ग्रबिल का मानना था। ठीक है, तो ये इस तरह से वो लेके चलते हैं। यहाँ पे उत्तर आधुनिकतावादी जो इतिहासकार रहे, ठीक है, उत्तर आधुनिकतावादी इतिहासकार, ठीक है, इनका ये मानना था कि इतिहास का जो विलोपन की ओर ले गए, ठीक है, जो मतलब जो इस तरह के जो इतिहासकार आए, ठीक है, वो क्या किए, इतिहास को विलोपन की ओर, विलुप्त होते हुए लेते चले गए, विलोपन की ओर लेके चले गए, इन्होंने ये मानकर चला उत्तर आधुनिकतावादी इतिहासकारों ने। ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे जो आलोचक, प्रमुख आलोचक आए, उन्होंने कुछ सीख भी दिया हमें, ठीक है, कुछ लर्निंग दी कि हमें क्या कैसे करना चाहिए, कुछ लर्निंग देके गए। लर्निंग किस प्रकार की थी, तो पहली लर्निंग आती है कि केवल सत्यता का सिद्धांत आवश्यक नहीं है, सब चीज सत्य हो, आप सब कुछ सत्य बताओ, ये जरूरी नहीं है, सत्यता का सिद्धांत आवश्यक नहीं है, ये सीख दिया किसने दिया, तो प्रमुख आलोचकों ने ये सीख दिया। ठीक है, साथ साथ उन्होंने ये कहा दूसरी चीज कि इतिहास लेखन वर्तमान वैचारिक चिंतन के आधार पर लिखना चाहिए। ठीक है, अभी के आधार पर क्या चीजें हैं, लोगों के मन में क्या चीजें सोचते हैं, वो उसके आधार पर हमें व्यक्त करना चाहिए। ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे तीसरी चीज वो ये कहते हैं कि सांस्कृतिक और बौद्धिक वातावरण के अंदर में इतिहास का लेखन किया जाना चाहिए। सांस्कृतिक और बौद्धिक वातावरण, जो मतलब आप अच्छे लोगों के बीच में संगत में बैठकर लिखो वो चीज़ें। ठीक है, यहाँ पे ये साफ साफ बोल दिया गया कि भैया सत्य, केवल सत्यता का सिद्धांत आवश्यक नहीं है कि सब सही हो, सही लिखोगे वो ज़रूरी नहीं है। नॉर्मली हमें आज के हिसाब से भी चीज़ों को देखकर हमें उसको लिखना चाहिए। ठीक है, समझ में आता है। तो ये चीज़ें थी इतिहास लेखन के इस वाले चैप्टर के अंदर में। ठीक है, आपने Historiography का लेसन थर्ड किया, वस्तुपरकता, और I hope so आपको समझ में आया होगा। अगर कहीं पे कोई डाउट रहता है, कुछ समझ में नहीं आया तो आप कमेंट कीजिएगा, कमेंट करके पूछ लीजिएगा, मैं बता दूंगा वहाँ पर। ठीक है, नहीं तो आप हमारे social media platform पे ज्वाइन कीजिए, ज्वाइन करके वहाँ पे डायरेक्टली पूछ लीजिए। और आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक सुनहरा मौका है, आप जो The e nub का आप देखते होगे सब्सक्राइब का बटन वहाँ पे, ठीक है, वहाँ पे The e nub के सब्सक्राइब के बटन के बगल में एक ज्वाइन का बटन आता है।
आप उसको ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ से डायरेक्टली मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हो, उसका आंसर देना कंपलसरी होता है तो मैं आपका आंसर जरूर दे दूंगा। तो friends thank you for watching me, thank you for listening me, bye bye, take care, all the best. Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें, अपने सभी दोस्तों तक इस चैनल के लिंक को जरूर पहुंचाएं friends. Bye bye, take care, all the best.